असलों वेलकूम वेलकूम टू शाहिन्स कुकिंग और आज हम बना रहे हैं गुजराती दाल एंड खटी मिटी चटनी यह मेरे घर की मोस्ट फेपरेट है इसके लिए हम लेंगे देर सो क्राम तुवर दाल यह मैंने धूक के रखाया उसमें तुआ पानी दाल है बॉइल के ल अब इसको तीन सीटी तक पकाना है कुकर में अच्छे से पॉइल पूरी अगल जानी चेह दाल यह देखो यह पिल्कुर ऐसी लगी कि तो अज्यादा पानी भी है तो इसो के नो शूज अब एक तपिले में हम लेंगे दो चमच तेल इसको गरम करेंगे अच्छे से अच्छे से एक उसके बाद एक बड़ा चमच जीरा लेंगे हाँ इतना ही दालना है ज्यादा थोड़ा मैंने यह तीन मिर्ची हाफ में कट की है यह तोटल त्री में ग्रीन चिलीज है इसको दालेंगे इसको तड़का लगने देंगे थोड़ा अब इसमें एक पिंच जितना हेंग दालेंगे अब इसमें हम वही बॉइल डाल डाल देंगे तरका हो चुका हमारे रेडी अब इसमें दालेंगे बॉइल डाल बहुत एजी रेसिपिए प्लीज ट्राइक करो घर पर बताओ कैसा वना है अब इसको एक गुबाला आने तक फिर से पकने देंगे जैसे ही रेडी हो जगा इसके बाद मैंने बहुत सारा धनिया लिया है आप अपने इसाब से धनिया दाले गाने शिक लिए मुझे ज़्यादा पसंद है हमाई घर पे डाल में धनिया बस हमाई डाल इत्तम रेडी है अब बनाते हैं खटी मिटी चटनी उसके लिए दो केरी ऐसी पारी कटी हुई कचाम केरी अब एक छोटे से तपेले में या बावल में उसको तेल गरम करेंगे एक चमच तेल गरम करने के बाद एक चमच राई अब जैसे यह तर्टर होने लगेगी उसके बाद एक चमच मेथी अब इसमें हम केरी डाल देंगे थोड़ा सा बहार गेर गया इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसमें डालेंगे आधा चमच हल्दी और आधा चमच लाल मिर्ची का पाउडर है इसको अच्छे से मिक्स करेंगे पुरा स्लो फ्लेम पर रखना लो फ्लेम पर वरना जलना जाए अब इसमें डालेंगे हलका आसा नमक इसमें हम डालेंगे दो बड़े चमच शक्कर यहां पर मैंने मेरा कप लिया है अफकॉर्श दो बड़े चमच शक्कर और इसको शक्कर मिल्ट होने तक इसको अच्छे से मिक्स करेंगे पकाएंगे यह देखो यह बिल्कुल ऐसे ही हो जाएगी दो तिर मिनिट तक पकाओ और बस जैडी हमाई खटी मिटी चटनी अभी इसको चावल करमा गरम चावल और दाल के साथ खटी मिटी चटनी खाते हैं यूशली हम लोग तो आप भी ट्राइग करना घर पे बहुत एज़ी है कोई भी बना सकता है तो प्लीज प्लीज ज़रूर घर में ट्राइग ना गुजराती दाल खटी मिटी चटनी और प आई होप यह वीडियो आपको पसंद आई हो पसंद नहीं है तो भी लाइक करो कमेंट करके बताओ थैंक यूपर वाचिंग प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब अलाहाफेश